जय हिंद बच्चों, आज आपके लिए एक book review लेके आए हैं। बुक का नाम है history of medieval India. इसका ऑथर है Satish Chandra और पब्लिशर है Orient Black Swan. ये जो बुक है वो आई आई ए एस और यू पी एस जो तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल बुक है। ये पूरी की पूरी history कवर करती है medieval इंडिया की। इस बुक के साइज़ की बात करें, देखिए इसका साइज़ भी ज़्यादा बड़ा या ज़्यादा छोटा नहीं है, बिल्कुल जायज़ है। इसमें बिल्कुल टू टू the point बात की गई है जितनी की रिक्वायर्ड है। तो देखिए इस बुक की खासियत ये है कि इसमें टेन ईयर के U P S C question papers answers भी हैं और मोस्ट लाइकली जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी इसमें दिए गए हैं। तो इस बुक में जो history कवर हो रही है medieval इंडिया की वो है एट हंड्रेड से लेकर सेवनटीन हंड्रेड टाइप के टाइम की। और इस बुक के चैप्टर्स की बात करें तो इस बुक में टोटल नाइनटीन चैप्टर्स हैं और ट्वेंटी नंबर पे जो चैप्टर है उसमें असेसमेंट एंड रिव्यू है। उसमें लिस्ट ऑफ मैप्स भी हैं, इसमें मैप्स दिए गए हैं दस, तो मैप भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। जैसे चोला किंगडम का मैप है, India round A D twelve hundred, Sultanate of Delhi in thirteen century, India during the fifteen century, तो India at the death of Akbar. तो इसमें मैप में काफ़ी इंपॉर्टेंट इसमें लोकेशंस बताई गई हैं जो कि काफ़ी ज़रूरी हैं समझने के लिए, इसको बुक को history को समझने के लिए। तो देखिए इसमें इंडेक्स भी काफ़ी अच्छा है। इसमें हर एक चीज़ को जिस तरह देखिए, अहमदाबाद ये थ्री हंड्रेड टेन पेज पे है, मराठाज है टू सिक्सटी पे डिस्कस किया गया। इसको डिफरेंटली भी हम किसी पर्टिकुलर कीवर्ड को भी सर्च कर सकते हैं किस पेज पे दिया है। इंडेक्स बहुत बढ़िया वे में प्रोड्यूस किया गया है, अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में है। और इस बुक के रेट की बात करें तो ये बुक फोर फिफ्टी में इसका प्रिंट रेट है। तो इस बुक को हम ओरिएंट ब्लैक स्वैन से भी मंगा सकते हैं, अमेज़ोन से मंगा सकते हैं, फ्लिपकार्ट से मंगा सकते हैं। तो ये बुक जो है इसमें history की चोलाज, ब्राह्मण्स, विजयनगराज किंगडम्स के बारे में डिस्कस किया गया है, सूरज लोधीज एंड दिल्ली सल्तनत एंड मुगल्स के बारे में उनका history कवर किया गया है, राजपूत किंग्स एंड मराठा मराठाज की इंपॉर्टेंस के बारे में बताया गया है। इसमें रिलीजियस मूवमेंट्स जैसे सूफीज़म एंड भक्ति मूवमेंट्स की बात की गई है। तो इसमें देखिए काफ़ी ये इंपॉर्टेंट बुक है उन बच्चों के लिए जो कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। इसकी थोड़ी सी डिटेल की बात करें चैप्टर की, तो चैप्टर की मैं आपको चैप्टर बताता हूँ कौन कौन से चैप्टर हैं। तो फर्स्ट चैप्टर इसमें India and the world, second chapter है the northern India the age of three empires, third chapter है South India the Chola empire, fourth chapter है economic and social life, education and religious beliefs, fifth chapter है the age of conflict, six chapter है the Sultanate Delhi Sultanate one, और इसमें देखिए साथ साथ में आप इसकी डिटेल भी देख सकते हैं चैप्टर के वाइज में, चैप्टर वाइज। सेवन चैप्टर इसमें the Delhi Sultanate two, eighth chapter the government economics and the social life under the Delhi Sultanate, ninth chapter इसमें the age of Vijayanagara and Bahmanis and the coming of the Portuguese, tenth chapter इसमें struggle for the empire in North India first, next chapter eleventh है इसमें कल्चरल डेवलपमेंट इन इंडिया, इसमें आर्किटेक्चर की मूवमेंट की बात करी गई है, द भक्ति मूवमेंट्स की बात करी गई है और लिटरेचर एंड फाइन आर्ट्स की बात है। आगे next chapter twelfth chapter struggle for the empire in in North India second, इसमें नेक्स्ट चैप्टर है consolidation of the Mughal empire age of Akbar. Fourteen chapter है the Deccan and the South India, Gujarat side की और साउथ इंडिया की डिस्कस है। फिफ्टीन चैप्टर है इसमें India in the first half of the seventeenth century और सिक्सटीन चैप्टर है इसमें economic and social life under the Mughals. Seventeen chapter है इसमें कल्चरल एंड रिलीजियस डेवलपमेंट्स, इसमें डिटेल आप देख सकते हैं चैप्टर वाइज। एटीन चैप्टर है इसमें climax and the disintegration of the Mughal empire first. Nineteen chapter है इसमें climax and the disintegration of the Mughal empire second. Twenty chapter है इसमें असेसमेंट एंड ब्रीफ, इसका रिव्यू। तो देखिए ये बुक की जो लैंग्वेज की बात करें, पेपर क्वालिटी की बात करें, इसकी पेपर क्वालिटी बहुत अच्छी है और इसकी जो वर्डिंग है, इसमें जो लैंग्वेज यूज़ की गई है वो काफ़ी बढ़िया लैंग्वेज है। इसमें ज़्यादा टफ वर्ड नहीं यूज़ किए गए, बिल्कुल जायज़ और नए वर्ड हैं, बिल्कुल जेन्युइन हैं। तो ये इंग्लिश स्पीकिंग में भी काफ़ी इम्प्रूव करते हैं। तो इसमें जो कंसेप्ट है वो बड़ी अच्छी तरह से समझाया गया है। और इस बुक की बात करें तो ये बुक जो बच्चे U P S C, I A S या कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही बेस्ट बुक है। तो मैं सुजेस्ट करता हूँ कि जो बच्चे आई ए एस या यू पी एस या कोई कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम या रेलवे की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अगर वो डिटेल में पढ़ना चाहते हैं medieval इंडिया को, उसकी history को, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी बुक ये है। Thanks for watching this book review.